हालिया लोकसभा चुनाव में भगवा पार्टी को महाराष्ट्र जैसे बड़े राज्य में जो दंश मिला है, भाजपा उससे उबरने की कोशिशों में जुट गई है। भगवा खेमे में एक नई आशा का सूत्रपात हो चुका है, जब से महाराष्ट्र के चुनाव की बागडोर भाजपा चाणक्य अमित शाह ने अपने हाथों में थाम ली है। राज्य में आने वाले इसी अक्टूबर को विधानसभा के चुनाव आहूत है, सो वक्त कम बचा है। शाह के नेतृत्व में मैराथन तरीके से नई चुनावी रणनीतियों को धार दी जा रही है। सियासी शहमात की बिसात पर प्यादों को भी उसकी असली औकात बताने की तैयारी है। महाराष्ट्र की दो सौ अट्ठासी सीटों वाली विधानसभा के लिए भाजपा चाणक्य के निर्देशन में सीट दर सीट जनमत सर्वेक्षण का काम चल रहा है। मुद्दों की फेहरिस्त तैयार की जा रही है, उन्हें लोकल, राज्यभर और नेशनल स्तर पर मार्क किया जा रहा है। भाजपा से जुड़े भरोसेमंद सूत्रों का दावा है कि महाराष्ट्र में भी मध्य प्रदेश की तर्ज पर कल्याणकारी योजनाओं का मेगा स्वरूप बनकर तैयार है, जिसे विशेषकर युवा, महिला और कृषक वर्ग को ध्यान में रखते हुए तैयार किया गया है। इसी शुक्रवार को पेश राज्य के बजट में भाजपा के इन्हीं इरादों की बानगी दिख जाती है। इस बजट में इक्कीस से साठ वर्ष की महिलाओं को पंद्रह सौ रुपये मासिक भत्ता, गरीब परिवारों को साल में तीन मुफ्त रसोई गैस सिलेंडर, किसानों के बिजली बिल माफी, खेती के लिए पांच हजार रुपये प्रति हेक्टेयर बोनस और युवाओं को दस हजार रुपये मासिक भत्ता देने जैसी क्रांतिकारी घोषणाएं शामिल है। यह और बात है कि इन कल्याणकारी योजनाओं को लागू करने से राज्य के बजट पर अस्सी हजार करोड़ रुपयों का अतिरिक्त बोझ पड़ेगा। भाजपा पूर्व में भी मध्य प्रदेश में ऐसी ही कल्याणकारी योजनाओं के भरोसे अपनी डूबती उतराती चुनावी नैया पार लगा चुकी है। अब इसी फार्मूले को महाराष्ट्र में भी आजमाने की तैयारी है। अपना दिन बुझाकर अभी अभी लौटा हूं मैं तेरे पहलू में, हसरत है कि ये रात जले धू धू और एक नया सवेरा हो।
हमारे वीडियोस को देखने के बाद लाइक और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।